जिला कांगडा में देर रात होई वर्षा के कारण पठान कोट मंडीर राष्टिर राजमार्ग पर 32 मील के पास फोरलेन कारे के चलते राजमार्ग पर भारी फिसलन हो गई जिससे सुबह सवेरे एक कार फिसल कर पलट गई गनीमत यह रही कि कल सवार को कोई चोट नहीं आई वहीं इस मार्ग से गुजरने वाले वाहनों का लंबा जाम लग गया मार्ग पर भारी कीचर के कारण वाहन बिल्कुल ही रेंग रेंग कर चल रही है एवं एक किलो मीटर का सफर तै करने में वाहनों को एक से डिड़ घंटे लग रहे हैं 32 मील के दोनों और दो-दो किलो मीटर तक जाम लग रहा है प्रते दिन आने जाने वाले यात्री, स्कूली बच्चे, सिख्षक, करमचारी जाम में बुरी तरफ फंस गए आमूमन जब भी थोड़ी बहुत बारिश होती है तो यहां जाम लगी जाता है जाम में फसे लोगों ने कमपनी से आगरह किया है कि समस्या का समधान किया जाए किसे लगी घर आगे किस में जाए जाए जां जाए जाए सब्सक्राइन हिमाचल प्लस नीज़ के लिए जवाली से राजेश कॉंडल के रिपोर्ट